हाय एवरीवन, अब बात करने वाले हैं Tailwind CSS में Grid एंड Grid क्लासेस के बारे में। सबसे पहले देखेंगे कि Tailwind CSS के अंदर हम लोग Grid कैसे बना सकते हैं और उस Grid के लिए columns एंड rows कैसे डिफाइन कर सकते हैं। उसके बाद Grid के साथ में col span and row span भी यूज़ करके देखेंगे। अगर आपको ये नहीं पता कि कोल स्पैन और रो स्पैन क्या होता है तो कोई बात नहीं, इस पार्ट में आपको पता चल जाएगा। उसके बाद बात करेंगे कि Grid में जो columns एंड rows होती हैं उनके बीच में स्पेस यानी कि गैप कैसे यूज कर सकते हैं और इस गैप को कम या फिर ज़्यादा कैसे करा जा सकता है। और यहाँ पे एक इंटरव्यू क्वेश्चन भी कवर करने वाले हैं कि स्मॉलर स्क्रीन साइज के लिए Grid columns को कैसे चेंज कर सकते हैं। मान लो आप एक साइट बना रहे हो जिसमें Grid यूज हो रहा है, जब आप उस साइट को लैपटॉप पे ओपन करते हो तो हो सकता है कि वहाँ पे आपको पाँच columns दिखाई दे रही हो और आप चाहते हो कि जैसे ही इस साइट को मैं मोबाइल या फिर टैबलेट पे ओपन करूं तो पांच की जगह पे दो या तीन columns ही दिखें। तो ये कैसे कर सकते हैं ये भी आपको इस पार्ट में पता चल जाएगा। ऑलराइट, सो अब हम लोग कोड पे चलते हैं और एक न्यू फाइल बनाता हूँ। इस फाइल का मैं यहाँ पे नाम रखता हूँ grid dot H T M L. Then हम लोग यहाँ पे एक एच टी एम एल फाइव की फाइल बनाएंगे का कुछ कोड लिखेंगे, एक्स्ट्रा कोड हटा देंगे और यहाँ पे लिखेंगे grid with Tailwind CSS. Alright, cool. Then मैं यहाँ पे एक डिव बना देता हूँ और इसको हम लोग ओपन कर लेते हैं हमारे ब्राउज़र के ऊपर। सो, अभी के लिए कुछ नहीं लिखा हुआ तो कुछ आपको अलग से दिखाई भी नहीं दे रहा। और अगर आपका यहाँ पे जो बिल्ड होती है हमारी Tailwind CSS की वो रन नहीं हो रही तो उसको भी रन कर लेना, अदरवाइज़ ये प्रॉपरली काम करेगी नहीं। और यहाँ पे आप लोग आपके आउटपुट वाली फाइल को भी इंक्लूड करना मत भूलना, राइट। देन हमने यहाँ पे एक डिव दिया। इस डिव के अंदर मैं कुछ और डिव बनाता हूँ और उनके ऊपर मैं लेट से कोई कलर भी दे देता हूँ, जैसे कि डिव पे देता हूँ कोल बीजी देता हूँ, बीजी रेड, और इसका मैं कलर दे देता हूँ यहाँ पे लेट से थ्री हंड्रेड, ठीक है। और मैं चाहता हूँ कि ऐसे मेरे पास आठ डिव बन जाए। तो आप यहाँ पे देख सकते हो मेरे पास आठ डिव बन गए हैं सेम चीज़ के, बट यहाँ पे देखोगे तो आपको कुछ भी नहीं दिखाई देने वाला बिकॉज यहाँ पे मैं इनका साइज़ भी डिफाइन करना पड़ेगा, राइट। तो इस चीज़ के लिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, सबकी एक बार के लिए आ, कुछ पैडिंग दे देता हूँ। पैडिंग सबसे सिंपल चीज़ है, ठीक है। सो मैंने यहाँ पे पैडिंग दी टेन पिक्सल, तो आप यहाँ पे देख पा रहे हो एक की हमें पैडिंग दिख रही है। देन अच्छा, पैडिंग के साथ साथ मैं बॉर्डर भी दे देता हूँ ताकि थोड़ा सा हमें ना गैप भी दिखता रहे, ठीक है। एंड हम लोग चाहें तो बॉर्डर का कलर भी दे सकते हैं, बॉर्डर बीजी, सॉरी यहाँ पे होगा बॉर्डर रेड, और रेड में थोड़ा सा मैं डार्क कलर दे देता हूँ ताकि मैं थोड़ा सा अलग ही दिखे। तो आप यहाँ पे देख सकते हो थोड़ा सा हमें बॉर्डर भी दिख रहा है, राइट। देन मैं सिंपली क्या करूँगा, इन क्लासेस को दोनों को उठा के हर एक के साथ में ऐड कर दूंगा यहाँ पे। सो Let me add there there और यहाँ पे भी। अब इसका आउटपुट चेक करोगे तो आपको यहाँ पे कुछ ऐसा दिख रहा है, बस बॉर्डर ही बॉर्डर दिख रहे हैं बिकॉज़ यहाँ पे हम लोगों ने आ, इसकी पैडिंग नहीं दी। सॉरी फॉर दैट मैं इसकी पैडिंग देता हूँ सबके लिए। ऑल राइट सो सबकी पैडिंग दे दी है। अब आप यहाँ पे देख पा रहे हो कि इस तरीके से हमारे पास कुछ चीज़ें हमें दिख रही हैं राइट सो अब Grid बनाने के लिए सबसे पहले क्या कर सकते हो, यहाँ पे जो हमारे पास इसका पेरेंट डिव है वहाँ पे लिख दो Grid. जैसे आप यहाँ पे Grid लिखोगे कुछ भी आपको चेंज नहीं दिखने वाला, बिकॉज़ चेंज इसके अंदर तब आएगा जब आप Grid की columns डिफाइन करोगे। सो, अगर आप इसको चेक करना चाहते हो कुछ इंपैक्ट आया कि नहीं आया, वैसे तो CSS के हिसाब से देख सकते हो। अगर आप यहाँ पे चेक करोगे तो इसका जो डिस्प्ले है वो Grid आपको यहाँ पे दिख पा रहा होगा। अगर मैं इसको कर देता हूँ फ्लेक्स तो ये इस तरीके से दिख जाएगा, ठीक है। बट जो Grid होता है वो इसके जो आप कह सकते हो डायरेक्शन वगैरह होता है उसको चेंज नहीं करता बाय डिफॉल्ट, राइट। देन हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, Grid और यहाँ पे लेंगे कॉल्स टू, यानी कि एक रो के अंदर हम लोग दो columns लेने वाले हैं, कुछ इस तरीके से आपको दिख पा रहा होगा यहाँ पे, ठीक है। वन टू थ्री फोर फाइव। अगर आप इसको बढ़ाना चाहते हो तो इस तरीके से बढ़ा भी सकते हो, जैसे कि मैं देता हूँ यहाँ पे तीन, तो जैसे मैंने तीन दी तो यहाँ पे तीन इस तरीके से आ गए। अगर मैं इनको चार कर देता हूँ इस तरीके से आपको चार रोज दिख जाएंगे, और जैसे इनको छोटा बड़ा भी करोगे चार columns दिख जाएंगे, और जैसे छोटा बड़ा भी करोगे स्टिल ये परफेक्टली काम कर रहे हैं। थोड़ा जूम करना चाहते हो तो जूम भी कर सकते हो। अब ये हंड्रेड परसेंट हुआ, एक्चुअली पहले थोड़ा सा कम था, ठीक है। सो इस तरीके से आप इनको यूज़ कर सकते हो। आ, ये एक बहुत ही सिंपल सा Grid है, इसमें कुछ चेंजेस करके देखते हैं। जैसे कि आप इसमें चाहते हो गैप दिखे, आप गैप वन देना चाहते हो, जैसे आप गैप वन दोगे तो थोड़ा थोड़ा सा यहाँ पे गैप आ जाएगा सबके बीच में। आप गैप ज़्यादा दोगे, जैसे कि आपने गैप दे दिया यहाँ पे पाँच, तो इसमें काफ़ी ज़्यादा गैप आ जाएगा इस तरीके से, ठीक है। सो मैं यहाँ पे टू गैप यूज़ कर लेता हूँ, मेरे हिसाब से ठीक है, नॉर्मल सा गैप है, ठीक है। ओके, आफ्टर दैट मैं ये चाहता हूँ कि मैं एक कॉल स्पैन यूज़ करूँ। अच्छा एक चीज़ और करते हैं ना, ताकि थोड़े से यहाँ पे हमें और Grid की रोज़ दिखें, तो मैं इनको थोड़ा सा बढ़ा लेता हूँ, ठीक है, इस तरीके से। देन आप चाहो तो इसको फॉर्मेट भी कर सकते हो, मैंने इसको फॉर्मेट भी कर दिया। एंड देन देखो हमारे, अब हमारे पास खूब सारी रोज़ हो गई, ठीक है। अब मैं चाहता हूँ कि जो ये फर्स्ट वाली दो रोज़ है ना, ये एक बन जाए, जो columns है ये सिंगल बन जाए कॉलम। मैं इनको एक कॉलम के जैसे यूज़ करना चाहता हूँ। तो इसके लिए आप क्या करोगे, जो आपके पास फर्स्ट वाली रो है तो इसके लिए क्या करोगे, कोल स्पैन टू दे दोगे। जैसे इसमें टू दोगे आप यहाँ पे देखोगे कि ये एक कॉलम बन गई है। अब क्या एक कम हो गई क्या? नहीं, नहीं, एक कम नहीं हुई है, इसका जो फर्स्ट वाले का साइज है ना वो बढ़ गया बस, ठीक है। अब सेम इसी तरीके से जो ये नीचे वाली है, आप चाहते हो कि इसके अंदर कोल स्पैन आपको तीन देना है तो आप इसमें तीन भी दे सकते हो, तो इसका कितना हो गया, तीन हो गया। अब यहाँ पे सेट नहीं बैठ रही थी तो इसलिए इन दोनों का यहाँ से थोड़ा ये गायब हो गया, ठीक है। बट ठीक है, अगर इसको चार भी देना चाहते हो तो इसको चार दे सकते हो। इस केस में क्या होगा कि जो फर्स्ट वाली है, हाँ अच्छा चार जब हमने इसको तो ये किसी वजह से प्रॉपरली काम नहीं कर रहा। आ, या एक्चुअली यहाँ पे हमें थोड़ा सा गैप देना पड़ेगा बॉर्डर के लिए। देन यहाँ पे देख सकते हो ये चारों columns के लिए आ गया है। अब लेट से आप इसी तरीके से जो कोई एक कॉलम है उसको दो रो के लिए यूज़ करना चाहते हो तो आप सिंपली क्या कर सकते हो, रो स्पैन इसमें आप दो यूज़ करो। तो जैसे आपने रो स्पैन दो यूज़ करा तो अब यहाँ पे आप देख पाओगे ये वाली रो दो स्पैन को कवर कर रही है, यानी कि दो बॉक्सेस को कवर कर रही है, ठीक है। अब सेम इसी तरीके से आप चाहते हो कि यहाँ पे आप लोग यूज़ करो कोल स्पैन चार, देन आप देखोगे कि यहाँ पे इस वाली जो हमारी रो थी उसने चार बॉक्सेस को कवर कर लिया है, राइट। तो इस तरीके से हम लोग चाहें तो मल्टीपल कोल स्पैन को एक साथ यूज़ कर सकते हैं। कूल, ऑल राइट। सो अभी के लिए मैं क्या करता हूँ, इन सबको कर देता हूँ, एक बार मैं रिवर्ट कर देता हूँ जैसे ये पहले थे उसी तरीके से। इनकी हमें अभी के लिए ज़रूरत नहीं है बिकॉज मैं आपको इसमें एक और फीचर दिखा रहा हूँ इसी वजह से, राइट। तो आपको ये नॉर्मल से वापस से मैं करके दिखाता हूँ, यहाँ पे भी नॉर्मल दिख रहा है। अब आप चाहते हो कि जैसे ही स्क्रीन साइज स्मॉल हो तो उस केस में आपके पास दो या फिर एक ही Grid स्पैन दिखे, चारों के चारों नहीं दिखने चाहिए, बिकॉज अभी तो ठीक है बट जैसे हम लोग छोटे कर रहे हैं तो ये बॉक्सेस काफ़ी छोटे हो गए हैं, तो आप चाहते हो कि यहाँ पे दो दिखे, बड़ी स्क्रीन के अंदर चार दिखे। तो इस केस में क्या कर सकते हो, सबसे पहले यहाँ पे जो कोल स्पैन है उसको कर दो टू, अब आपको यहाँ पे दो ही दिख रहे हैं बाय डिफॉल्ट, ठीक है। और जो बड़ी स्क्रीन साइज है, जैसे आप चाहते हो कि एमडी के ऊपर MD then colon grid cols four, इसमें आप फोर कर दो। देन अब क्या होगा, अभी आपको चार दिख रहे हैं यहाँ पे, और जैसे ही आपका स्क्रीन साइज छोटा होगा देर वी गो, अब आपको यहाँ पे दो दिख गए। अगर आप इसको और भी चेंज करना चाहते हो तो और भी कर सकते हो, जैसे कि बाय डिफॉल्ट दे दो यहाँ पे एक, और जैसे ही आप लोग यहाँ पे आओगे एस एम में, आपके पास एस एम स्क्रीन साइज आएगा तो आ जाएंगे आपके पास दो, एंड देन इसके अंदर आ जाएंगे आपके पास चार। तो अब देखो बाय डिफॉल्ट यहाँ पे आपको चार दिख रहे हैं, जैसे थोड़ा छोटा हुआ तो दो दिख गए, और छोटा हुआ तो यहाँ पे एक दिख गया, इस तरीके से, ठीक है, चार दो एक। सो इस तरीके से आप लोग छोटी स्क्रीन साइज के लिए Grid के columns को चेंज कर सकते हो। इसमें कुछ डाउट, कुछ कंफ्यूजन है मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ लेना। प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, कमेंट सेक्शन में फीडबैक देना। ये आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है, बट इससे मुझे बहुत वैल्यू मिलती है। और ये मेरा <clears throat> गूगल पे का एंड पेटीएम का डोनेशन नंबर है, अगर आप लोग डोनेशन करना चाहते हो। Thanks guys, thank you so much.